लेबनान के चरंपंथी संगठन हिजबुला ने इस्रेल पर एक साथ 12 गाइडिन मिसाइलों से हमला कर दिया है इस हमले के बाद ये माना जा रहा है कि हमास के समर्थन में हिजबुला ने भी इस्रेल के खिलाब जंग छेड़ी मतलब इस्रेल को एक साथ दो मोर्चों पर जंग लड़नी पड़ रही है एक तरफ गाजा पट्टी से हमास के लड़ाके इस्रेल की सेना के सामने चुनोती बने है तो दूसरी तरफ लेबनान की सीमा से हिजबुला ने भी उन पर हमले शुरू कर दिये है हालकि इस्रेल ने इस बात की जानकारी नहीं दी कि लड़नान की तरफ से दागी गई बारा मिसाईलों से उसे कितना नुकसान हुआ है इस्रेल को 72 घंटे का अल्टिमेटम दे दिया था यानि दुनिया एक बार फिर भारी तबाही के मोहाने पर खड़ी दिखाई दरी है हमास और इस्रेल की जंग में दुनिया के कई ताकतवर देशों ने एक दूसरे के खिलाब खेमेबंदी शुरू कर दिये क्योंकि हमास से हिसाब बराबर करने पर उतारू इस्रेल को अमेरिका और उसके दोस्तों का पूरा समर्थर मिला जबकि रूस एरान और चीन खुलकर फिलिस्तीन के साथ खड़े हो गया जिसका सीधा मतलब यह हुआ कि दुनिया दो धड़ों में बढ़ सकती है क्योंकि युक्रेन जग के बाद अलग थलग पड़ चुके रूस और चीन ने इस्रेल और हमास की जग का रुख ही मोड कर रख दिया वो खुलकर गाजा में इस्रेल के हमलों में मारे जा रहे हैं लोगों के लिए बोलने लगे जिसने फिलिस्टीन समयत पूरे पश्चिमेशा में उनकी पकड मजबूत कर दी और बाइडन देखते रह गए और यही नहीं बाइडन की फिलिस्टीन और जॉक्षों पर भी पानी फिर गया क्योंकि इन देशों के नेताओं ने बाइडन से मिलने से ही इंकार कर दिया यानि तीसरे विश्वयुद्ध का माहौल तक बन सकता है क्योंकि इसरेल के साथ वो देश खड़े हैं जिनोंने युकरेन जंग में रूस के खिलाफ मोर्चा खोला था यानि अमरिका, ब्रिटन, यॉरप, तक्षन कोरिया, जापान और अस्टेलिया जबकि फिलिस्टीन के साथ रूस, चीन और करीब करीब पूरा पश्चे में एश्या खड़ा है जिन में सौधी अरब, एरान, जॉर्डन, लिबनान और मिस्र जैसे मुस्लिम देश शामिल हैं मुस्लिम देशों की नाराजगी का अंदाजा इसरेल से आई एक और खबर से लगाय जा सकता है इसरेल के मीडिया ने दावा किया कि दो दिन पहले बाइडन की यात्रा के दौरान फिलिस्टीन के राश्चेपती महमूद अप्बास ने उन से फोन पर भी बात करने से इंकार कर दिया था बाइडन दो दिन पहले इसरेल के दोरे पर गए थे जहां से वो जॉर्डन जाने वाले थे और वहां उनकी मुलाकात महमूद अबबास से होनी थी लेकिन बाद में ये पूरा कारेकरम ही रद्द हो गया था जिसके बाद दावा है कि बाइडन ने महमूद अब्बास से फोन पर बात करनी चाही लेकिन फिलिस्तीन के राष्टपती इसके लिए भी तैयार नहीं हुए थे उक्रेन जंग के बाद जो माहौल बना वो इसरेल और हमास की लडाई के बाद और गर्मा गया यह यूँ कहें कि अमेरिका और रूस ने तैक कर लिया कि वो खुल कर किस देश का साथ देंगे मतलब विश्वयुद की बिसाथ बिश्टी हुई दिखने लगी क्योंकि अमेरिका ने इसरेल को गाजा में घुसने की हरी जंडी दे दी जबकि वो यह जानता है कि इसरेल के गाजा में घुसते ही ऐसा विनाश हो सकता है जैसा किसी ने सोचा भी नहीं होगा लेकिन अमेरिका की मजबूरी यह है कि वो इसरेल जैसा पका दोस्त गवा नहीं सकता और इसलिए वो मुस्लिम देशों की नाराजगी की कीमत पर इसरेल के साथ खड़ा है और हमास के खात्मे में इसरेल के साथ कदम से कदम मिला कर चलने के लिए तयार है जिसका नतीज़ ये हुआ कि इसरेल और हमास की जंग में इसरेल, अमेरिका, ब्रिटन, यॉरप, दक्षन कोरिया, जापान और अस्टेलिया जैसे ताकतवर देशों का खेमा तयार हो गया जो सौधी अरब, मिस्र, तुर्की, लिबनान, इरान, पाकिस्तान, रूस और चीन के सामने खड़े हैं यानि अमेरिका के खिलाफ बोलने वाले देशों में मुस्लिम देश तुर्की भी शामिल है जबकि नेटों में तुर्की अमेरिका के साथ है इसरेल और हमास की जंग में वो अमेरिका के दोस्त इसरेल के खड़ा हालत यह हुए कि इसरेल ने तुर्की से अपने लोगों को निकालना तक शुरू कर दिया क्योंकि हमास के खिलाफ उसकी जंग यहूदियों और मुस्लिम देशों की जंग में बदलती दिख रही है क्योंकि इसरेल और अमेरिका के खिलाफ खड़े इरान और सौधी अरब के बीच सारा जगड़ा ही शिया और सुन्नी मुसल्मानों का था लेकिन जैसे ही बात इसरेल से लड़ने की आई बाजी पलट गई और इरान और सौधी अरब एक हो गए और अमेरिका की पश्चमेशिया में पकड़ धीली पड़ती दिखी क्योंकि आज की तारीख में पश्चिमेश्या में उसका केवल एक ही दोस्त है और वो दोस्त इसराइल है जो हर तरफ से मुस्लिम देशों से घिरा है क्योंकि इसराइल की सीमाएं मिस्र, जॉर्डन, सिरिया, लिबनान और फिलिस्तीन जैसे देशों से लगी है और ये सभी देश मुस्लिम हैं जहां अमेरिका का किसी ना किसी तरह से दखल है क्योंकि एरान ने अमेरिका का साथ लाने का प्लैन फेल कर दिया और हमास से जंग के कुछी दिन बाद साथ लाने का प्लैन फेल खड़ा हो गया मतलब इरान का प्लैन काम कर गया और अमेरिका का प्लैन फिल हो गया वैसे इरान ने ये माहौल यरुशलम की अल-अक्सा मस्जित पर हमले के बाद ही बनाना शुरू कर दिया था और मुस्लिम देशों की गोलबंदी शुरू कर दी थी क्योंकि इसराइल के तीन परोसी सिरिया लिबनान और जॉर्डन मुस्लिम देश हैं इसके लावा इरान ने अपने परोसी देशों तुर्की पाकिस्तान और अफगानिस्तान को भी इसराइल के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश शुरू कर दी थी क्योंकि ये देश भी मुस्लिम देश है इसके लावा खाड़ी देश, UAE और सुधी अरब के साथ भी इरान ने अपना रिष्टा सुधारा जैसे हमाज से इसराइल की जंग शुरू हुई इरान खुल कर मैदान में आ गया और दुनिया दो तुकणों में बटने लगी क्योंकि इरान ने इसराइल को गाजा पर हमले रोकने की चेताव नहीं दिये और उसे धमकी दी कि अगर इसराइल ने हमले नहीं रोके तो फिर हर मोर्चे पर जंग शुरू हो सकती है और इसराइल के खिलाव जंग के कई मोर्चे खुल सकते हैं क्योंकि इरान जानता है कि उसने जिस हिजबुल्ला को बनाया है वो इसराइल की सीमा से लगे लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और पिलिस्तीन में सक्री है यानि इसराइल पर चारों तरफ से हमला हो सकता है का जा रहा है कि हिजबुल्ला के दम पर ही इरान के राष्टपती ने इसराइल को धम की दी और दो टूप बोल दिया कि मुस्लिम देश गाजा में हो रहे वार क्राइम का बदला लेंगे और इरान की राश्टपती अमेरिका पर भी भड़के और साफ साफ बोल दिया कि इसरेल ने गाजा में जो किया उसमें अमेरिका भी भागिदार है वैसे तो इरान जंग के पहले ही दिन से इसरेल पर भड़क रहा है लेकिन गाजा के अल-एहली अस्पताल पर रॉकेट गरने के बाद तो इरान का पारस साथवें आस्मान पर पहुंच गया अल एहली अस्पिताल में रॉकेट गिरने के बाद 500 से ज़्यादा लोगों की मौत का दावा किया गया गया जिसमें तीसरे विश्वयुद्ध के मोहाने पर खड़ी दुनिया पर संकट बढ़ गया क्योंकि इस घटना ने दो गुटों में बटी दुनिया का जगड़ा और ब भड़क गये थे क्योंकि उनका गयना था कि अल एहली अस्पिताल पर इसरेल का ही रॉकेट गिरा था जबकि इसरेल ने एक वीडियो जारी करके दो टूप बोल दिया कि अस्पिताल पर फिलिस्तीन की मिसाइल गिरी थी जिसका टागेट इसरेल था लेकिन मिसाइल मिसफाय गाजा के ही अस्पताल पर गिर गई। इरान को अमेरिका पर निशाना साथने का मौका इसलिए भी मिला क्योंकि अस्पताल पर रॉकेट बाइडन के इसरेल दोरे से कुछ घंटे पहले ही गिरा। और बाइडन ने इसके लिए इसरेल को जिम्मदार नहीं ठेराया। और इसी अमेरिका समेथ पश्चमी देशों को घेरने की रणनीती काम्याब होती दिए। हमास और इसरेल की जग के बीच पश्चमेशिया पहुँचे चीन के राज़्दूत ने खुलकर फिलिस्तीन के समर्तन में बयान दे दिया। और गाजा में मारे जा रहा है फिलिस्तीन के ना तौणा मार दीये और पस्ट्चमेशिया में अमेरिका के खिलाफ माहौल बनाना शुरू कर दिया क्योंकि अमेरिका गाजा में हमास के अंत के लिए जमीन और आसमान से हमले के पक्ष Hybrid जबकि अमेरिका और एसरेल दोनों जानते हैं कि गाजा में केवल हमास के लड़ाकों की ही नहीं, आम लोगों की भी मौत हो रही है क्योंकि हमास के ठिकाने रहाईशी अलाकों में, जिन पर इसरेल की मिसाइलें गिरते ही आसपास जबरदस्त बरबादी होती है आम लोगों की भी जान चली जिसके बाद पश्चिमेशिया के मुस्लिम देश इसरेल और अमेरिका दोनों पर बरस पड़े यानि चीन पश्चिमेशिया में जो करना चाहता था वो उसमें काम्याब होता नजर आया क्योंकि चीन अमेरिका को कमजोर करने के लिए पूरे के पूरे पश्चिमेशिया को इसरेल के खिलाफ खड़ा करना चाहता है जिसके लिए उसने इरान को हत्यार बनाया और साथी अरब और यूएई से उसकी दोस्ती करवाई यानि चीन ने पश्चिमेशिया में घुसने के लिए इरान को रास्ता बनाया और इरान ने इसरेल के तीन पड़ोसी सीरिया, लिबनान और जॉर्डन को अपने साथ खड़ा कर लिया यानि पश्चिमेशिया के ये देश चीन की विस्तारवादी नीति का हिस्सा बन रहे। जिसमें युक्रेन से जंग लड़ रहे रूस ने भी उसका साथ दिया। इन हमास और इसरेल की जंग छिड़ता ही पिक्चर बिल्कुल साफ होती नज़र आई क्योंकि ये साफ होने लगा कि दुनिया दो हिस्सों में बढ़ चुकी है। यानी रूस के दोस्त ने अमेरिका के दोस्तों की नाक में दम कर रखा। और अब तो तरकोरिया का नाम हमास और इसरेल की जंग में भी घसीटा जा रहा है। यानी खेमे बंदी हो चुकी है और जंग का मैदान सज चुका है। जिसमें एक तरफ रूस, चीन और पश्चिमेश्या के मुस्लिम देश कड़े हैं। और दूसरी तरफ अमेरिका, ब्रिटेन और इसरेल जैसे देशों ने मोर्चा समाल रखा है। अमेरिका की कोशिश किसी भी तरह अपने दोस्तों को साधे रखने की है। इसलिए बाइडन के दोरे के बाद अमेरिका के रक्षा मंतरी लॉइड आस्टिन ने इसरेल के रक्षा मंतरी योव गलान्ट से फोन पर बात की और उन्हें सैन ने मदद देते रहने का भरोसा दिया। अमेरिका लगातार इसरेल को अपने घातक हत्यार देने में जुटा है। और इसके लावा उसके तीन जंगी जहाज भी मुमद्य सागर में इसरेल की मदद के लिए तयार है। खबरे के इस बातचीत में अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉइड आस्टिन ने योव गलान्ट को ये भरोसा दिया कि जल्द ही इसरेल के लिए खतरनाग हत्यारों की बड़ी खेप भेजी जाएगी।